वो डिस्कावर्ट न्यूक्लेस न्यूक्लेस के बारे में हम सुनते हैं जानते हैं लेकिन अक्सर लोग इसके बारे में नहीं जानते के न्यूक्लेस को डिस्कावर किस ने किया लेकिन हम सब जानते हैं के सेल के अंदर एक न्यूक्लेस होता है जो के हमारा जिसूम बिलियन आ मिन को उसके सेंटर में होता है बल्के ब्लांट के जिसुम oudliche торs mijch वहाँ पर भी है से उकलेस पाया जाता है और उसके अंदर न्यूकर्स के तर में नहीं होता है बल्के वह किसी भी तरफ होगा उसका चांसिस है लेकिन एनिमल्स के जिसुम के अंदर नियुक्लेस सेल के पिल्कुल सेंटर में होता है और नियुक्लेस के अंदर क्रोमसोम्स पाए जाते हैं हाई सेल के अंदर 46 क्रोमसोम पाए जाते हैं बात हम कर रहते हैं नियुक्लेस को किसने दर्याफ्ट किया अच्छा इससे पहले अगर हम बात करें सेल को एक साइजदान जो के राबर्ड हुक के नाम से हम जानते हैं उसने 1665 स्वी में दर्याफ्ट किया इसके बाद पहुत साल बात 831 में तर्येबन दो सदिया बात दो सदिया गुज़रने तक किसी को यह पता नहीं चला कि सिल के अंदर और कुछ चीज़े है या कि नहीं है सेल के अंदर और क्या है किसी को पता नहीं था और इसके बाद तो सो साल से जाई अर्सा गुज़ने के बाद सेल डिस्कवरी है एक और साइचदान, राबरेट हुक के बाद, राबरेट ब्राउड नाम एक साइचदान ने ठाइट सो एकत्री इस्वी में, सेल के अंदर, एक नीुकलेस डिसकवर किया। हम यह आं यह निग्लिकृष की अरिक कर्फ मेरे बात क्या कि निग्रिक वघिया और किसे निसकेरएं यह था यह था यह तर राबिर्ट ब्राउन नामी साइजदान 1831 इस्वी में उन्हों ने अर्चिट्स के खुलियों में एक गोल जिसम न्यूक्रेस को दर्याफ्त किया यह है न्यूक्रेस की डिसकोवरी